Assalamu alaikum friends, अमीद आप लोग सब खरिये से होंगे आज के वीडियो जो है वो एक second वीडियो है जो के बैटरी की capacity को चेक करने के बारे में जिसके लिए हम जो module इसमाल करेंगे वो PZEM01 यह DC Digital Multifunctional Meter है इसकी मदद से हम बैटरी की proper capacity जो है वो टेस्ट कर सकते है एक इसी तरह की वीडियो पहले से मेरे चैनल पे मजूद है जो के आप देख सकते हैं उसका link मैं description में भी दे दूँगा और उसमें भी एक पूरा तरीका कार बताया गया कि अगर प्रॉपर बैटरी को टेस्ट करना है तो आप किस तरह कर सकते हैं इस वीडियो में भी मैंने अपनी दो से तीन बैटरी को प्रॉपर चेक किया था कि इनकी कितनी कापैसिटी है और वो काबल इस्तमाल है या नहीं है तो इसमें जो चीजें इस्तमाल कर रहा हूँ उसमें मैं एक ये मल्टी फंक्शनल मीटर है जिसका जो मैंने आपको मॉडल बताया वो पीजेड एम 051 डीसी डिजिटल मल्टी फंक्शनल मीटर है ठीक है जनाब ये वाला मीटर इस्तमाल कर रहा हूँ साथ में मल्टी फंक्शनल मीटर इसके अंदर प्रोटेक्शन भी मुझूद हैं और कुछ और चीजें में जैसे अलार्म मजूद है, LCD है, कलर डिस्पले है, मतलब लाइट वाला डिस्पले है, डाटा को स्टोर कर सकता है और जो डाटा सेव हो चुका हुआ अगर कोई परचेक्ट शुरू करना बैटरी टेस्ट करने का तो इसका सारा डाटा कलीर भी कर सकते हैं और इसके साथ इसमाल अब इनकी वाइरिंग जो है वो बहुत ही सिंपल है, इस पिक्चर में सबसे पहले एक सिर्फ आपके रिकॉर्ड के लिए यह देखें, यह इसकी वाइरिंग है प्रॉपर, यह आपकी बैटरी है, यह शुन्ट लगी हुए है और यह मीटर के चार पॉइंट है, तो यह प् नेगटिव को और नेगटिव वाइर के सेंटर में ही यूज करना है शुन्ट को आपने, और बाकी डिटेल भी जो है वो आपको इसके यूजर मैनुवल में मिल जाएगी, बहुत ही सिंपल और एकोरेट तरीका है इसे इसे इस्तमाल करने का, मतलब आप इसे बहुत एकोरे ये बैटरी की नेगटिव आई हुई है इसमें और इससे नेगटिव जो है वो आउटपुट इससे लिया गया है, सिर्फ नेगटिव तार के दरमयान में ही शंट लगाए गया है, तो आप लोग अगर, मतलब इस तरह की चीज़े घर पे होनी चाहिए बजाएज के कि हम कि की के कहने पे जो है वो चेक करें कि हमारी बैटरी बिता दें कितनी के पैस की के है और इस तरह की मुक्लिफ चीज़ें, तो इस तरह के जो कुछ चीज़ें हैं वो बंदे को घर पे रख लेनी चाहिए, ऑन अन आफ उनकी जरूरत पढ़ती रहती है, तो एक जो मैंने इसकी एक बैटरी टेस्ट करते हैं कि वीडियो बनाई थी, अब भी वो हम शुरू करते हैं, और देखिए उसमें पूरा तरीका कार जो है वो क्या है और किस तरह यह वर्क करता है, असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको बैटरी की कपासिटी जो है वो टेस्ट क सकते हैं कितने वाट हवर की बैटरी है हमारी और क्या है यह बैटरी जो है वो मिल्लक की बैटरी है और 62ंप 1 अवर की है अगर मां आपो दिछास हो 더いいो यह 62GG फोनाफर की बैटरी है मिल्लक की इसे कल मैंने फुल चार्ज कर लख लिए था ऑपने जब भी बैटरी तस्ट करन करने के बाद चोड़ दें और उससे अगले दिन जो है वो उसकी कपैसिटी टेस्ट करें अब कपैसिटी जो है वो मैं यह एक कपैसिटी मीटर है और साथ में यह 100 अमपेर की शंट लगी हुई है इसकी वाइरिंग में आपको जो है वो एंड पे शेयर कर दूँगा और अब भी जो है अगर इस मीटर पे देखें आप 12-36 वोल्ट है और इस वकत जो है यह प्रीवियस है यह मैं क्लियर करना चाहूंगा प्रीवियस वाट आवर है पैंसिल देना पर चाहूंगा और यह लोड नहीं है और यह हमारी पिछली एक बैटरी में ने चकी थी उसकी एतनी वाट आवर अनर्जी था भी सेट करने के लिए यह बटन को प्रस करना हूंगा और यह कलियर हो गया अब हमारा जो है अनर्जी मतलब यह कितने वाट आवर कंस्यूम करेगी वो यहां पे शो और बैटरी के कितने वालट आवाट यहां पे शो होगा और कितने अमपेर जो है वो लोड पे चल रहे हैं वो यहां पे शो बोगा अब भी हम इसकेसाथ लोड अटेश करने लगें लोड के लिए मैं एक यह डीजी बाराव वॉल्ट पली लाइट इसमाल करूँगा और उम मिलान आ देना भाई दोनों लाइट है अब ये लाइट लोड हमने अटेश कर दिया बैटरी के साथ अब हम देखते हैं यहां पर क्या सूर्थ या अब यह देखें यहां पर 0.8 अमपेर ले रही है ये लाइट दस वाट की ये लाइट है और बैटरी को वोल्टेज देखने दॉट हो गए है ग्यारा शर्या नौ पर पहुंच दिया तो इसका मतलब है यह कि बैटरी खराब है क्यूंकर कल यह बैटरी चार्ज थी और 14 चार्या चार्च इसके बोल्टेज थी और जणाब इस वे मैंने 24 आर जी यह ताकि इसकी इंटर्नल रिजिस्टेंस के बारे में पता चले कि बैटरी पड़ी पड़ी जो है खतम होती है नहीं होती क्या सीन है सो इनिशियल जो है इसका रिजल्ट वो यह है कि बैटरी की इंटर्नल रिजिस्टन्स बहुत ज्यादा है जो कि चार्ज को अपने अंदर रिटेन नहीं रख सकती है एनिवे फिर भी देखते हैं किया सीन है कितनी देर चलती है और इसके पर वैसे ज्यादा लोड डालना चाहिए 5-7 अंपेर का लोड डालना चाहिए ताके बैटरी क्विकली डिस्चार्ज हो और आपको जल्दी से रिजल्ट पि ले अभी तो खेर यह वाली लाइट जो है यह पॉइंट एक अंपेर से भी कम ले रही है यानिक दस वाट की लाइट है तो इसके साथ मैं लोड बढ़ा के अमयर साब से कहूंगा मैं लोड बढ़ाएं किसी तरह ताके हमें आइडिया हो मैं लोड बढ़ा के फिर आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ तो यह लोड अ तोटल जो है वो अभी फिर खिल गई है मैं सब यह खिल रही है थाई यह तो कार्बन है यह देखे तोटल लोड इस वकद 3.8 अमबेर है यानिके 40-44-45 वाट से यह डिस्चार्ज हो रही है और बैटरी के वल्ट है 11 शर्या शार पे पहुंचके हैं मैं इसकी तार गरम हो ज इस चीज चीज से एक्श्वल जो एक्ष्वल जो पैस्टी है ने कापैसिटी मीटर जो शुन्ट वाला हो इस से एक्ष्वल जो है वो आप कयपैसिटी मालूम कर सकते हैं बैटरी की एनिवे यह शायद लाइट में कोई शू चल रहा है क्या सीन है है यार ग्रैग ने ना है देव बंद करते बंद करते सड़ जा नहीं हो इनने भाई गई एनिवे आ अगर आप नोट करें तो अभी तक यह वाट आवर इसने कपैस्टी शो करवाई है ठीक है एनिवे मेरा नहीं ख्याल है यह पांच शे साथ दस वाट से ज्यादा की बैटरी हो इससे हम लगा रहने देते हैं और थोड़ी देर ठैर के से चेक करते हैं क्या सीन बंद रहे हैं बैटरी मारी 11.4 पर पहुंच गई और इस वगद तीन अमपेर लोड ले रही हैं लाइट्स यानिकर पैंतिस वाट की लाइट्स हैं अब ही मैं लोड बढ़ाने लगा हूँ यह 12 वोल्ट की इस्तरी है हमारे पास यह देखें जनाब बी सी 12 वोल्ट यह उसके कलमप है और यह हम लोड बढ़ाने लगें इसके हमारे लोड बढ़ाने लगा हूँ यह 12 वोल्ट की इस्तरी है जनाब सोलर आइरन प्रेस के नाव है अब यह मैं सब जो हैं लोड बढ़ाने लगें इस तरीगा और यहां पर मैं मीटर पर डखता हूँ देखते हैं कि ज्यादा अगर लोड बढ़ता है तो क्या सुर्टियाल होती बस बैटरी से कुनेक्टर पाई बचा कर रखें जोड नादें लें जी 15 अम्पेर से डिस्चार्ज हो रही है और बैटरी के वोल्टेज दस चरिया 6 पर पहुंच गया है 15 वोल्ट से बैटर हमारी इस तरी यह इसको किनेक्टर लगा दी है कम असकं इतना लोड होना चाहिए अगर आपने DC लोड चलाना तो 15 से 20 अम्पेर का लोड डालें इस बैटरी को दस चरिया 7 पर पहुंच गया है इस बैटरी को दस चरिया 5 पे हम कट करवाएंगे वैसे तो नौर्मले में 10 चरिया 8 पर करवाना चाहिए लेकिन मैं इसे 10 चरिया 5 पर करवाऊंगा अभी तक टोटल चार वाट हमारे कंट्यूम हो चुके हुए चार वाट हमारे कपैस्टिया में शो कर रहा है 15 अम्पेर से डिस्चार्ज हो रही है बैटरी के वॉल्टेज 10.7 है और 165 वाट की है इस तरही है गरम हो रही है बड़ी स्लो गरम हो रही है किमें रही है किमें रही है किमें रही है 15 अम्पेर ला रही है और सब यानी के 175 वाट देश तरही है कि मिलेब कर दो यह तरही है और सब्सक्राज़ कि बारा देने ने ने ना बारा बोल्ट के देए होगा तो ना बारा वोल्ट है अब भी यह खार अब देखते हैं कितने कितनी कितने यह कापैस्टिया में शो करता है अब भी मैं वीडियो पॉस कर रहा हूं और फिर फाइनल रिजल्ट आपको दिखाता हूं इस वक्त बारा वाट आपर हमारी बैटरी कपैस्टी शो कर रही है 10.7 वोल्ट है 15.4 अपर अक्स्ट्रैक्ट कर रही है यह 165 वाट की है इस तरी है डीसी तो अगर एक और अब रफ आइडिया लगाएं तो अगर 10 शरिया इसे 5 पे हम कट अफ करवाते हैं तो मेरा खाल है यह 32 से 40 वाट आवर अनरजी होगी तो अगर मैं फाइनल कल कंक्ल्यूड करूं तो हमारी बैटरी अप्रॉक्सिमेटली यह जो 12 वॉल्ट 62 वाट आवर की है तो यह कपैस्टी बनती है 12 को मल्टिपलाई करेंगे 62 से तो यह अप्रॉक्सिमेटली 7500 वाट यह जब कि यह बैटरी है जबकि हमें 10 शारिया 6 पर यह सरफ 15 वाट आवर दे रही है अपके फुल बैटरी थी तो यह बैटरी जो है यह फारिक हो चुक्य है खराब हो चुक्य हुए है काबले इस्तमाल नहीं है और यह फिलहाल फाइनल है आप मैं यहाँ पर वीडियो बं क्षाहां भी हो रही है तो आप लोगों को डाइग्राम जो है वो मैं शेर कर दोंगा इसकी शंट की बलकि मैं आपको दिखा देता है इसकी डाइक साइड पर ही डाइग्राम बनी मुझ अगरिंग जी मुझब है यह है यह यह आप देख सकते हैं वीडियो को पाउस करके इ है सारी वाइरिंग इसी तरह होई होई है एन्यवे थांक्यू बर्मक्च इंशाला मिलते हैं नेक्स वीडियो में